लास्ट में जो है वो 325, 325 का जो लेवल है दोस्तों वो अमें खाल जान रखना है 325 is a very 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 important level for us अगर नेट्रल गेस में अगर आप बाई साइड की बात करो तो 325 का जो लेवल है वो अब उसके लिए बहुत ही ज्यादा important हो जाएगा अगर नेट्रल गे जो है वो 325 के लेवल के नीचे लगा था दो तीन दिन ट्रेड करता है तो फिर उसके अंदर जो है वो काफी अपे बड़ी जो है वो गिरावट हो सकते है फिर जो यह वो अधर जो है वो जैसे काटेगा तो हमें पता चलेगा दोस्तों कि कहांत कुछ का ज लिंक के वो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है वो आप जरूर देखना अब हम यहां से आगे की जो बाते वो करते हैं तो यहां पर जो है वो 300 का जो लेवल है वो काफी इंपोर्टन रहेगा 300 से लेके 295 चालीश यह 455 पॉयंट की जो रेंज यह वो काफी इंपोर्टन रहेगी अगर हम यह वाली रेंज को ब्रेक करते हैं तो यहां से 288, 282, 272, 265 और 250 लेवल दोस्तों नोट डाउन कर लेना यह वाले लेवल जो है वो हमें देखने को मिल सकते अगर यहां से यह वो क्लोजिंग बेजिस के उपर ब्रेक करें नीचे की तरब तो यहां से बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है अगर यहां से उठता है और यहां से अगर उपर चलना चालू करता है दोस्तों तो यहां से बड़ी चाल आ सकती है और 312, 320, 325, 330, 330, 350 तक के जो लेवल है वो हमें यहां से देखते को मिल सकते है दोस्तों तो आप जो है वो थोड़ा सा NG के अंदर यहां पर ध्यान रखना अगर आप भी ऐसा जो है वो सपोर्ट और टार्गेट रेजिस्टेंस कैसे निकाले वो शीखना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्श कोर्स का लिंक दिया गया है दोस्तों तो वो लिंक ओपन करके आप हमारी एप्लिकेशन चे वो कोर्स सब्सक्राइब करके ऐसा ही सपोर्ट और टार्गेट जो है वो सीख सकते हो और लास्ट विक का जो दोस्तों लिंक के वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन के दिया गया वो भी जरूर देखने